चलिए बनाते हैं झटपट बन जाने वाला प्रेशर कुकर में Veg Pulao. बहुत ही आसान रेसिपी और खिला खिला पुलाव कैसे बनाते हैं उसके सारे टिप्स मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट पार्ट है चावल को सोक करना। चावल को कम से कम आधे से एक घंटा ज़रूर सोक करें। अब एक प्रेशर कुकर में हम करेंगे तेल या घी गरम। मैंने यहाँ तेल लिया है, उसमें डालेंगे सारे सूखे मसाले, जिसमें बड़ी इलायची, तेज पत्ता, काली मिर्ची, हरी मिर्ची, सिनेमन का स्टिक है एक, एंड जीरा और राई डाला है मैंने, साथ में अदरक और हरी मिर्ची। इन सबको अच्छे से भून लेंगे और साथ में डालेंगे मनपसंद की वेजीज। वेजीज में मैंने यहाँ गोभी, गाजर, मटर, आलू लिया है। आप इसमें बीन्स और कैप्सिकम वगैरह भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से भूनने के बाद में हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। सूखे मसाले में मैंने हल्दी, मिर्ची, नमक, धनिया पाउडर और साथ में डाला है पाव भाजी मसाला। अब इसमें हम डाल देंगे चॉप किए हुए टमाटर। इनको अच्छे से भून लेंगे और इस पर एक, एक से दो मिनट के लिए ढक्कन लगा देंगे। उसके बाद में जब टमाटर थोड़े से मुशी हो जाएंगे उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे सोक किया हुआ चावल। चावल को इसमें डालने के बाद में हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चावल अच्छे से कोट हो जाए मसाले में। एंड इसके बाद में हम प्रेशर कुकर में पका, पका रहे हैं तो चावल और पानी का रेशियो बिल्कुल बराबर रखेंगे। यहाँ मैंने एक जितना चावल था जिस कटोरे में उतना ही पानी लेके इन चावलों में डाल दिया है। अब हम इसे दो विसल हाई पे कुक करेंगे। दो सीटी लेंगे हम इसके अंदर और हमारा जो पुलाव है वो अच्छे से बन के रेडी हो जाएगा। सीटी का प्रेशर अपने आप रिलीज होने दें और खोलने के बाद में कुकर उसमें डालेंगे नींबू, धनिया के पत्ते और एक चम्मच घी आप डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। इसको कर लेंगे अच्छे से mix and it is ready to serve. Best है ये रेसिपी लंच बॉक्स के लिए, लेजी डेज के लिए, जब आप एक कुछ बनाने का मन ना हो, दस मिनट में बिल्कुल बन के तैयार हो जाती है। आप देख सकते हैं खिला खिला पुलाव बना है। उसके लिए आप पानी का रेशियो वन इस टू वन रखें कुकर में।